नमस्का, मैं उस्तासी आयो जर्खन की टव पचीस पर मुख खबर जानते हैं अब लल्टेन का जबाना चला गया है और एलेडी बल्व का जबाना आ गया है उन्होंने रैली को संब्धन करते हुए कहा कि सवचालाई बिजली बैंक खाता स्वाथ सिवा गैस सेलेंडर सभी सुधाय मोधी सरकार ने दे दिये हैं अब पचीस क्रोर लोगों के घर तक नल से सुध जल पपचाने की योजना सुरू की गई है जारखन मुशंबी भाग के अनुसार जारखन के कई इलाकों में बारिस के असर हैं बंगाल की खाड़ी में बन रहे नीम्न दाप के करण 12 जुन तक बारिस के असर बन रहे हैं मसंबी भाग ने या भी अनुमान लगाया है कि 8 जुन को आसमान साफ रहेंगे दसवी बोट का रियल्ट जल्द हो सकता है जारी जारखन में मैट्रिक परिशा हुए तीन महीनों से ज्यादा का वक्त बुजर चुके हैं ऐसे में विद्यार्थियों का रियल्ट का बेसबरी से इंतियार है इस बीच जारखन अधिविद परिशद ने खुश खबरी दी है कि बोट के मुताविक जून महीने के अंत में या जुलाई के पहले सब्ता में दसी बोट के रिजल्ट घोसित हो सकते हैं आपको बता दे कि बोट ने रिजल्ट में देरी का करण संक्रामन को बताया है जारखन में आज 105 नए संक्रामन तो पुश्टी हुई जो धनबाद से 25, सिमडेगा, 13, लवर्दागा, 11, गिरीड, 11, जामतला 9, जमसेतपूर 8, रामगर 6, गुमला 4, हजारी बाग 3, लाते आर 3, गड़वा 3, कुडर्मा 2, पच्मी सिम 2, वरीम से 2, बोकारो 1, खुटी 1, सराय के ला 1 है जारकर में कुल संग्रमी तो पुश्टी से बढ़कर 11, 135 हो गई, जबकि 490 लोग स्वश्ट रे जात की मणित्य हो गई भारत में कुल संग्रमी तो पुश्टी हो गई, बहाता सो स्वास्ट हो गई परवासियों के रोजगार और स्वास्थ को लेकर चिंता बना गुपता स्वास्थ मंत्री बना गुपता ने कहा है कि हमंद सरकार परवासियों स्रमिकों के स्वास्थ और रोजगार को लेकर चिंती था उन्होंने कहा कि हमंद सुरेन के कुसल नेत्वित्र में स्वास्थ विभागने पहले से ही पूरी तैयारी कर ली थी हर व्यक्ति को स्वास्थ रखने का खाका पहले ही तैयार किया गया है रोजगार को लेकर बना गुपता ने बताया कि राज सरकार हुनरमंद लोगों को रोजगार देने के पर्यास करेगी उन्होंने कहा कि हमारे भाई बहन को यहीं रोजगार मिल जाए जिससे उन्हें दुबारा धाक्ती छोड़ नहीं जाना पड़े बाबुलाल मरांडी ने संक्रमर जाज को लेकर मुख मंतरी को लिखा पत्र भाजबा विधायक दल के नेता बाबुलाल मरांडी ने मुख मंतरी हमनसुरन को पत्र लिख कर संक्रमर जाज की गति बढ़ाने को कहा है साथी उन्होंने कहा कि जो परवासी मजदूर आ रहे हैं उनको कहा कुरेंटीन किया जा रहा है तथा वे कहा से आया है सरकार के पास इसकी सही आकड़ा नहीं है उन्होंने कहा है कि ऐसी लचार बेवस्था के कारण संक्रमन बढ़ रहा है इस पर सक्त ध्यान देने की जरूरत है मुख मंत्री ने तीन जीलों के कुरेंटेन सेंटर को जाच का दिया आदेश मुख मंत्री हमन सुरें ने गिरी डी, रामगड और हजारी बाग जीले के उपायूत को कुरेंटेन सेंटर के जाच का आदेश दिया है मुख मंत्री को सिकायत मिली थी कि इस सेंटर में बिस्तर भोयन और सेने टायर की समस्या है CM ने तीनों जीले के उपायूत को मामले की जाच कर लोगों को मदद पहुचाते हुए रिपोर्ट मांगी है केरल से लोटी यूतियों ने हिमन्त सुरेन का जताया आभार केरल के एरना कुलम से लोटी जारखन की 500 लड़कियों ने मुख मंत्री हमान सुरेन का भार जताया है लड़कियों ने कहा कि दो माँ के लोकडाउन के दवरान हम दाने दाने के मोताज हो गई थी विरोध करने पर हमें होस्टल से निकाल दिया गया था लड़कियों ने कहा कि आब नहीं जाएंगे रोजी रोटी के चक्कर में केरल मुख मंत्री ने हमें जिल्लत भरी जिन्दगी से निजाद दिलाई है पारा सिक्षकों को दस बरस पर सिक्षन की सर्थ से मिल सकता है राहात पारा सिक्षकों की सेवा सर्थ को लेकर नव जूनको सिक्षा मंत्री के अध्यक्षता में बैठक होगी इसमें पारा सिक्षक के सुझाव पर चर्चा होनी है बता दे कि इस पर अम्तिम निर्ने उचस्तरिय कमेटी ही लेगी सुत्रों के मुताविक पाराशिषकों को अस्थाई करन के लिए सीमित परिक्षार ली जाएगी जो वैसे सिक्षक समिलित होंगे जो परसिक्षित हैं जो परसिक्षित नहीं है वे परसिक्षन के 10 वर्स पुरा होने पर परिक्षा में समिलित हो पाएंगे बता दे कि पहले दस बर्स सेवा का अनुभाव भी होना अनिवार्य था लेकिन इस पर छूट मिले की संभावना है तथा परिक्षा में पास होने के लिए तीन अउसर दिये जा सकते हैं जो कि परिक्षा पास करने के लिए प्रप्तांग 60% अनिवार्य होगा ले से 208 प्रवासी स्रमी को फलाइट से लाया जाएगा जिसकी जनकारे मुख मंत्री ने ट्विट कर दी आपको बता दे कि आने वाली स्रमी क मोल्डों से संथाल पर गना के हाँ इन्हें दो चर्णों में वापस लाया जाएगा राज सरकार ले सेस रमीको के दोसरे और तीसरे समू को सोमु आ सुबह 10 बजे एवा मंगलवार साम 7 बजकर 40 मेट पर एयर लिफ्ट कर राची लाएगी रिम्स में लगेंगे 256 सलाइस की सीटी एसकेन मसीन राची के रिम्स में मंतरी द्वारा स्विकृति के बाद 256 सलाइस सीटी एसकेन मसीन की खरीदी के लिए टेंडर की परकरिया सुरू के लिए रिम्स निदेशक द्वारा आदेस जारी किया गया है रिम्स निदेशक डाक्टर डिके सिंग ने रेडियो लोजी विभाग के लिए 256 सलाइज सिटे सकेन मसीन की खरीदारी के लिए इटेंडर तयार करने का निदेश दिया है निदेशक ने टेंडर प्रपत्र तयार करया था सीग्ड सोपने का निर्देश दिया है ताकि टेंडर पर किरिया जल्द शुरू की जा सके आपको बता दे कि इससे पहले 256 की जगा 128 स्लाइड की खरीद को लेकर विवाद हुआ था जीम संचलको ने बैनर लेकर किया विरोध जीम संचलको ने जीम सेंटर खोलने को लेकर अपने हाथ में बैनर पोस्टर लेकर विरोध किया सारीरिक दूरी का पारण करते वे सरकार से राहत की मांग कर रहे थे उनका काना था कि जीम खोलने का निर्ने नहीं देने के कारण वह आर्थिक संकट का सामना कर रहे हैं उन्होंने सरकार से कहा कि क्या वह जीम का किराया वहन करेगी साथी बैनर पोस्टर में लिखा था कि जीम खोलने के अनुमती दी जा या फिर जहर दिया जाए गुटका खपा रहे थोक विक्रताओं को एस्टोक हटाने का दस जुन तक मोका स्वास्त बिभाग ने राज में चोरी छिपे गुटका खपा रहे थोक विक्रताओं को राज से इस्टोक हटाने का एक और मोका दे दिया है विभाग ने सभी वित्रकों एवन थोक वित्क्रताओं को कहा है कि वे किसी कारण से अब तक 11 कम्पनियों के गुटका एवन पान मसाला जार्खन के लिए बाहर नहीं भेज पाया है तो 10 जुन तक स्टोक हटा ले पांच दिन का स्टोक हटा जाएगा जिसमें 123 मामले का निप्टारा किया जाएगा जिला विधिक सेवा प्रादिकार के 13 अबिशेश मेडियो कंफिरेंसें के माध्यम से विवादों का निप्टारा करेंगे आपको बजाते कि इसकी मोनेटिंग जिला विधि सेवा प्रादिकार के सचीव अविशेश कुमार करेंगे जो सुम वार सुब आट बजे इसका उधाटन होगा गडवा फुट पास दुकंदारों को मिलेगा 10 जह रुपे की आथिक सहयता मामारी से उत्पन संकट को लेकर केंदर सरकार द्वारा प्रायोजीक दिन देयाल अत्योद योजना राष्ट्रिये सहरी अजिव का मिशन के तहत फुट पात पिक्रताओं के जिवन उपारजा नेतु 10 एउरुपे उपलवद कराया जाएगा आपको बता दे कि गडवा नगर पंचायत छेत्र के मुख बयार समेथ आजपास के 472 फुट पात दुकंदारों का सर्वे किया गया है जिसमें 100 लाभारती दुकानों का अधार काड़ोव बैंक एकाउंट की छाया प्रती जमा कर ली गई है गुमला जिला के पवेया गाउ के तलाब में दुब कर मरने से पूरी गाउ में को रा मचा है ग्रामनों के अनुसार अभिवार को 12 वजे दोनों बचों ने तलाब में नहाने चले गए थे जो गहरे पानी में जाने के कारण डूब गई और दोनों की मौत हो गई जारखन में सबसे बड़ा साइबर डाका देर रूपए उड़ा है आपको बता दे कि यहां मामला धान्बाद एकसिस बेंक का है जो अपने आप में अनूठे तरह का साइबर अपराद है धनबाद साइबर थाना में प्रात्मिकी दर्ज होने के बाद पुलिस ने मामले की जाच शुरू कर दी है प्रात्मिक सिख्चक नियुक्ति की निगरानी जाच होगी जारखंड के कोडर्मा में प्रात्मिक सिक्षक नियुक्ती में भारी गड़ बड़ी मिलने के बाद इस्कूली सिक्षा और निगरानी जाज कराने का फ़सला किया है शुत्रों के मुताबिक कुडर्मा, रामगर, धनबाद, साहिवगाई, लातेहार, सहीत, वे सभी जिला जहां नियुक्ति में और निमित्ता की सिकायत मिली है वहां जाज कराई जाएगी आपको बता दे कि विभाग ने निगरानी जाज का प्रस्ताव तयार कर लिया है एक हजार यात्री पहुँचे राची राविवार को राजधानी एक्सप्रेस नई दिल्ली राची ट्रेन से लगभग एक हजार यात्री राची पहुँचे यात्रीयों ने बताये कि लोगडाउन खतम होने के बाद वे पहली बार 2400 रुपए खर्च कर राजधानी एक्सप्रेस से दिल्ली से राची पहुँचे सभी यात्रीयों की थर्मल इसक्रेनी भी की गई आपको बता दे कि यात्री के टिकट की जाच के लिए पावर गलास का उपयोग किया जा रहा है रिम्स नहीं पहुँच रहे हैं दूसरे मरीज राज में संक्रमन के बढ़ते मामले के बिच दूसरे का मीर वीमारी के मरीज भी अस्पताल में इलाज कराने से डर रहे हैं राज के सबसे बड़े अस्पताल रिम्स में हर तरह के मरीज इलाज के लिए पहुँचते हैं लेकिन लोकडाउन के कारण और OPD काफी दिनों से बन रहने के कारण OPD में काफी परभापड़ा है आपको बता दे कि हर दिन जहाँ 1500 से 2000 मरीज OPD में पहुच रहे थे वहाई आप प्रती दिन 200 मरीज भी नहीं पहुच रहे है पलामू में जहारखन पूलिस के जवान के घर से चोरी के त्यारी को लेकर जेवरात खरीदी गई थी संक्रमन से अब तक 7 महत जाने कहाँ किसकी हुई महत जार्खंड में संक्रमन से अब तक जीन 7 लोग की महत हुई है उसमें से लगभग सभी दोसरे बीमारी से जंग लड रहे थे साथ लोगों में से चार ऐसे लोग है जिन में पहले से ही किड़ी मदमय जैसी बीमारी थी एक की मौत दुरगटना की वज़ा से हुई थी राज में पहली मौत बोकारों के साडम पंचाज से हुई जो पैसट वर्शी ब्रीध थे दूसरी मौत हिंद पीडी के 60 साल की पुरुष की हुई थी वहीत तीसरी मौत उसकी पतनी की हुई जो पाले से डायलेसिस पर थी राज में चौथी मौत कोडारमा के प्रवासी मजदूर की हुई पाची मत गिरी डीके जमुवा निवासी और छठी मत कोकर निवासी जो फोजी रिटायर था सातवी मत सिम्डेगा निवासी सिवा निवरित सिक्छक की हुई है साधी के नौ घंटे बाद दहेज के कारण विवाहित की मत राची बेडो नरकोपी थाना छेतर अंत्रगत एक नौ विवाहित की मत साधी के नौ घंटे बाद सिसुराल में हो गई माईके वालों ने सिसुराल के लोगों पर दहेज के लिए जहर देकर हत्या करने का आरोप लगाते वे नरकोपी थाना में प्रात्मी की दच कराई है स्वास्त मंत्राले के जारी गाइडलाइन के बाद धार्मिक अस्थलों को खुलने वर रियायत देने के ममले में जार्खंड सरकार रिक्स नहीं लेगी जार्खंड सरकार ने 30 जून तक राजे में धार्मिक अस्थलों को नहीं खुलने का निना लिया है जाहिर है कि इस निर्नाय के बाद आठ जून से दार्मिक अस्तलों के खुले राने की उमीद रखने वालों सरधालों एवं प्रोहित समाज निरास हुए हाँ सिम्डेगा कोडर्मा रामगर नियूज सिम्डेगा के ठेठाई टांगर के तारा बोगा में हाथी ने घर को छतिगरस्त कर दिया जिसमें दो बचे दब कर मर गया कोडर्मा नगर पंचायत छेत्र में घरों में बोरिंग कराने पर अब नगर पंचायत में एक हैल उप्यसूल्क जमा करना होगा रामगर के गोला परखंड अंतरगत पदान मंत्री आवास स्योजिना में जल साजी करने के मामले में पंचायत सेवपर प्रात्मी की दच कराई गई है धन्यवाद